नमस्ते, मैं हूं सचिन गोयल और आपका स्वागत करता हूं jaipurthepinkcity चैनल पर। दोस्तों, गर्मियों की सबसे बड़ी समस्या है मुंह में छाले हो जाना या मुंह का अल्सर। कभी-कभी तो ये इतने ज्यादा बढ़ जाते हैं कि हम जब भी कुछ खाते पीते हैं ना तो हमें बहुत ज्यादा जलन, चुभन और दर्द होता है। तो इसको सिर्फ एक दो दिन में ही जड़ से छुटकारा पाने के लिए आपको घरेलू उपाय बता रहा हूँ। ये बहुत ही कारगर है, चाहे कितने ही भयंकर से भयंकर छाले आपके मुंह में हुए हैं ना, तो वो भी एक दो दिन में बिल्कुल ठीक हो जाएंगे और पहले दिन से आपको एकदम अच्छा महसूस होगा। दोस्तों, इस नुस्खे के लिए आपको ना तो कुछ भी पैसे लगाने की ज़रूरत है और ना दवाइयाँ खाने की ज़रूरत है, क्योंकि मैं आपको घर में पहले से ही रखी हुई ऐसी चीज़ें बताऊंगा जिसको लगाने भर से ही आपके मुंह के पूरे छाले गायब हो जाएंगे। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना है, जो आइस क्यूब होती है ना सभी के घरों में, गर्मियों के मौसम में फ्रिज में जो बर्फ जमाते हैं वो ले लेनी है। तो बेहद ही सरल और 100% कारगर उपाय है। आपको सिर्फ एक से दो क्यूब ले लेनी है, बस इतना काफी होगा एक दिन के लिए, और ये आप दिन में दो तीन बार कर सकते हो। एक आइस क्यूब लेकर आप अपने मुंह में डाल लेंगे और इसको जब तक आप मुंह में रखेंगे जब तक ये पूरी तरह से पिघल नहीं जाए। जितना भी आपके मुंह में इसका पानी घुलेगा ना दोस्तों, वो आपको बाहर सिंक में थूकते रहना है और चारों तरफ आप मुंह में घुमा घुमा कर बर्फ की सिकाई करेंगे, जिससे कि जो छाले होते हैं ना मुंह में, या कई बार मुंह अंदर से बहुत ज़्यादा पक जाता है, तो अगर ऐसी समस्या हो रही है तो आप सिकाई करें। पूरे दिन भर में कम से कम दो तीन बार तक कर सकते हो। दो तीन बार संभव नहीं है ना तो आप सुबह शाम या दिन में एक बार तो ज़रूर कर लें दोस्तों, क्योंकि जिनको दिन भर काम के सिलसिले में घर से बाहर रहना पड़ता है वो लोग दो तीन बार नहीं कर पाते हैं, तो दिन भर में एक बार ज़रूर करें। आप चाहें तो सुबह ब्रश करने के तुरंत बाद भी ये उपाय कर सकते हैं। इसके बाद में अगला एक उपाय और बता रहा हूँ, ये भी बहुत बढ़िया उपाय है और 100% कारगर है मुंह के छाले या मुंह के अल्सर को ठीक करने के लिए। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे सेंधा नमक ले लेना है, जो आप व्रत वगैरह में खाते हैं ना, वो नमक आपको लेना है। सफ़ेद नमक या काला नमक का इस्तेमाल आपको बिल्कुल नहीं करना है, सेंधा नमक ही लेना है। ये आपको बिल्कुल बारीक पिसा हुआ लेना है, ये दरदरा नहीं होना चाहिए। अगर सेंधा नमक आपको दरदरा मिला है ना, तो आप उसे ग्राइंडर जार में डालकर उसको बिल्कुल बारीक पीस लीजिए। जैसे आटा आता है ना, या फेस पे लगाने का जो टेलकम पाउडर आता है ना, उस तरह का बारीक आपको बना लेना है। अगर सेंधा नमक दरदरा हुआ तो आपको ये मुंह में चुभेगा और ये भी हो सकता है कि कुछ हल्की हल्की खरोंच मुंह में लगा दे, इसलिए आप नुस्खे को अच्छे से समझें, उसके बाद में आप इस्तेमाल करें। तो आप दो तीन चुटकी सेंधा नमक ले लीजिए। अब सेंधा नमक के साथ में हमें लेना है नारियल का तेल। इस तरीके से बस आपको चार चुटकी लेना है यहाँ पे सेंधा नमक और उसमें आधा चम्मच डाल देना है नारियल का तेल। इसके लिए आपको नारियल का तेल ही लेना है, क्योंकि ये मुंह के छाले ठीक करने में तुरंत राहत देता है।
दोनों चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से मिला लेंगे आप। उंगली से इस तरीके से चेक करें, इसके अंदर नमक के दाने नहीं होने चाहिए। अगर आपको हल्का सा भी फिंगर में ऐसा फील हो रहा है कि नमक में दाना आ रहा है तो आप इसको थोड़ी सी देर मिक्स करके रख दीजिए, जिससे कि नमक इसके अंदर अच्छे से घुल जाए। उसके बाद में ही आप इसे इस्तेमाल करें। अब आप क्या करें कि इस तरीके से बनाने के बाद में आपको अपने मुँह के छालों पर इस मिक्सचर को बिल्कुल अच्छे से लगाना है। इसको उंगली की हेल्प से, जैसे कोई मलहम या लोशन वगैरह लगाते हैं ना, उस तरह लगाना है। और ध्यान रखना, आप इसको अंदर निगलना नहीं, ये जितना भी मुँह में लार बनाएगा ना, आप बाहर थूकते रहेंगे। कम से कम दो मिनट आप अप्लाई करेंगे, आपके मुँह में हल्की सी जलन होएगी। जब आप इसे लगाएँगे तो आप डरे नहीं, तुरंत ये जलन शांत हो जाती है और आपको इतना आराम मिलेगा ना, आप बोलेंगे कि क्या शानदार नुस्खा बताया है। दो मिनट के बाद आप एक गिलास ठंडा पानी ले लीजिए। पानी थोड़ा ठंडा लेना है, एकदम नॉर्मल टेम्परेचर का नहीं लेना है। इसके लिए आप पानी में थोड़ी बर्फ़ भी डाल सकते हैं। फिर आपको इस ठंडे पानी से कुल्ला करना है। आप एक बार मुँह में पानी लेंगे और फिर कम से कम 30 से 40 सेकंड तक मुँह में रखकर कुल्ला करेंगे। उसके बाद में पानी को आप थूक देंगे और फिर दूसरा पानी लेंगे। इसी तरीके से आपको कम से कम एक गिलास पानी से कुल्ला करने में तीन से चार मिनट लगाना है। ऐसा नहीं कि आपने फटाफट मुँह में पानी लिया और थूक दिया। अब इसके बाद में मैं आपको अगला नुस्खा और बता रहा हूँ, ये भी बहुत ही कारगर है, आप बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। इससे आपको ये फायदा होगा कि जो चीज़ आपको घर में आसानी से मिल जाए ना, आप उसी के साथ में नुस्खे अपना लेना दोस्तों। एक तो बर्फ वाला नुस्खा और एक इनमें से कोई भी, बस आप ये समझ लीजिए कि आपके मुँह के छाले की जो समस्या है ना, बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। तो आपको एक गिलास ठंडे पानी में एक चम्मच शहद मिक्स कर लेना है। पानी गर्म नहीं होना चाहिए, बस इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, एकदम अच्छे से, जब तक मिक्स करें जब तक कि जो शहद आपने लिया है ना, वो पूरा पानी के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। उसके बाद में आप इस पानी से कुल्ला करें। आप एक बार पानी मुँह में लेंगे, उसके बाद में आपको 30-40 सेकंड तक अच्छे से कुल्ला करना है और कम से कम आपको यहाँ पे शहद वाले पानी से कुल्ला कर रहे हैं तो एक गिलास पानी में पाँच मिनट आपको लगाना है। आप देखेंगे मुँह के छालों की समस्या पहले दिन से ही खत्म होने लग जाएगी। इसके साथ साथ आप खाने पीने का पूरा ध्यान रखिए। दिन भर में आपको ठंडी तासीर वाली चीज़ें यूज़ करनी है, जैसे आप छाछ पी सकते हैं, दही खा सकते हैं और पानी आप ज़्यादा से ज़्यादा पिएं। सलाद खाएँ, जैसे खीरा वगैरह आप लीजिए, ककड़ी खाइए और फ्रूट में आप तरबूज और अंगूर वगैरह खा सकते हैं। इन सब चीज़ों की तासीर ठंडी होती है, क्योंकि मुँह के जो छाले होते हैं, मुँह का जो अल्सर होता है ना, ये गर्मी के कारण ज़्यादा बढ़ता है और गर्मियों के मौसम में जब शरीर में गर्मी बढ़ जाती है ना, तो ये समस्या अक्सर आती ही आती है। इसलिए आप ठंडी चीज़ों का सेवन ज़्यादा करें और जैसे आप खाना खाते हैं, आप वो भी आप बहुत ज़्यादा गरम गरम खाना ना खाएँ, जब तक कि आपके मुंह के छाले ठीक ना हो जाएं। थोड़ा सा ठंडा करके ही खाएं आप खाने को। तो ये था हमारा आज का वीडियो मुंह के छालों के लिए। तो ये नुस्खा जो है बेहद ही कारगर है। अगर आपको ये नुस्खा पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए। आपसे अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरेलू नुस्खे देखते रहने के लिए jaipurthepinkcity चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।